यह देगें यहां पट एक यह पूरी वाल देखें नई तश्चार की आई ऐस प्वाइंट तिक वल टोट चुकी है ? नई वाम उदर देखने है इसलिए न्या घाट पुलिस चौकी अई इसलिए पूरा जो यह बीच मेदें गैप है इसी में जो है लोहे का पाईप डालके जो है यह पूरा ऐसे खड़ा हो जाए अब उदर में शर्जीव नदी का पानी इधर के साइड फ्लो करता है इसे वजा से वो पंप बंद रहता है यह पूरा इधर का एरिया भी आप देख सकते हैं नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सब स्वागत है इस नए वीडियो में तो दोस्तों आज की वीडियो होने वाली है धरम पत्मार्ग पर जो निर्मार का रहा है उसके बारे में और अभी हम खड़े में दो शर्यू पुल पे पीछे देख सकते हैं स्वयू नदी का ब्यंगम द कैमरी के दोस्तों देख सकते हैं पूरा सर्यू नदी का वियंगम काफी खतरनाक देखने में समय लग रहा है और सामने देख सकते हैं ये घाट पूरा पूरा तरीओ के घाट वह उधर कि पैड़ी और यहां राम मंदीर की क्रेंज भी नज़र आती है कि यह पूरा आप दे स्सक्राइद लाइन से यह पूरा बनेगा यहां इस पॉइंट पे वर्क होगा और सेगें डिनों से इचन्ट वर्क वगे और सीड़ियां और देख सकते हैं पत्थर कुछे जल्दी नहें पत्थर को गया जाल असतर कर दो तो चीजे काम हो गया थोड़ इसी फास्ट हो पिसले दो दिनों से GANGA जी का भी जलस्तर बढ़ा है सरिव जी का भी जलस्तर बढ़ चुका है तो अभी हम यहाँ से चलते हैं आगे के साइड को चीज़ों के बारे में बताते हैं क्या चीज़ें कैसे हैं लोग गारियां वगएरा जो है पुल पे पार्क करके चले जाते हैं उद्या घूमने के लिए देखे एक चीज और अपडेट हो चुका है अगर आप की दूर नजर जा रहे होगी सेल्फी पॉइंट पे वहां पे फ्रेम लगी हुई थी उस पॉइंट पथल लग रहा है इसक का चीज से कैसे क्या बदला हो चुगा है तो चलिए दोस्कों चलते हैं आपको दिखाते हैं कि यह देखे सर्यू पुल लक्नाव गोरकपुर राष्टे मुक्मार 28 मिल इस पुल का गाटा स्रीमति इंद्रा गाने जीप करकमलो दारा कि यहां पर पत्थरों पर दर्शाया गया है अब यहां से देखें अगर उस साइट से आप आएंगे पुल के साइट से मनलब गोंडा के तरफ से आएंगे तो यहां से पहली सीड़ी है उतरने के लिए नीचे यह जितनी भी वाल यहां पर अभी आपको दिखाते हैं सारी की सारी जो है वो बन रही है नई यहां पर नया घाट का बोर्ड लगा हुआ है नीचे उतरेंगे तो नया घाट यहां पर यह पूरा आप देख सकते हैं यह पूरी वाल गिरा दी गई है नई वाल जो है वो बन रही है थोड़ा सा आपको दिखाते हैं फिर चलते हैं आगे यह देखें यहां पर यह पूरी वाल देखें नई तयार की जा रही इधर का आपने देखा ही था भी रिसेंड में ही अपडेट आगे एक सेंपल के तोर पर बनी है चलते हैं आगे तो वहां भी देख सकते हैं सेलफी पॉइंट के पास कि इतनी गाड़ियां खड़ेते हैं पार्किंग वेरा बना है तब भी इधर के साइट देखिए यह पूरी शॉप्स हो गयरा नहीं बन दई है लाइन से देख सकते हैं यह पूरी रोड जो है काफी जादा चौड़ी हो जाए इस टाइप की यहां से यह सीड़ी जो उत्री हो एक दूसरी वाली यह भी चौड़ी हो जाएगी देखे यहां से एक सीड़ी इधर पहले बनी हो ति यह दूसरी बन देगा जाएब लाढ़ी हो जना देखे य से झाटा ख जड़하 बनी है जाम के स्थीग हो जाती नहीं, एद्धा में आम बात हो चुकी है लेफ्ट साइड की और दिखाते हैं आपको कितना इसका चौड़ी करोर का वर्थ हुआ है, इस पॉइंट पर यह जो सौचाले दिख रहा है, आधोनिक सौचाले यह पूरा तूट जाएगा, लेफ्ट साइड की और भी दिखाते हैं आपको देखें यह इतना पूरा जो है, जितने में गारी खड़ी है यह पूरा जो है, चौड़ा हुआ है, वाल तूट गई है पूरानी वाली दे गई यहाँ पर, इस पूरा जो है, यह वाली वाल तूट चुकी है, नई वाल उदर देखना है, यह है नया घाट पूलिस चौकी, जस्ट इसके एकदम पीछे ही है जल्दी ही वो भी तूटेगा, तो धरमपत से यह इसकी कनेक्टिविटी आसान हो जाएगी, तो और चौड़ा यह मार्ग हो जाएगा सामने आप देखी सकते हैं, धरमपत का वे यंगम दिरिश्च, खोबसूरा तिक दम लता मंगेशकर चौरहा आज संडे है, तो आज काफी जादा बीर है चलिए चलते हैं और आगे, देखें यह वाला पॉइंट्स जो है बिल्कुल ऐसा बन चुगा है इस पॉइंट पर देख सकते हैं, काफी पहले से जैसा कि मैं बताते आ रहा था कि जब तक यह रेलिंग वगरा लगके सही नहीं होगा तब तक यह सिफ्टी में नहीं रहेगा यहां सब यह देखें दिया गया है मतलब इसमें लोहे की मोटी-मोटी पाई पर लगके फिर ग्रील लगेंगी पेड़ वगरा भी देखें अच्छे से गुरो कर रहा है अच्छे से यहां पर देखें बोट पर कुछ चीज़े दरसाई गई है अध्याबच स्टेशन रामकाट हाल्ट रेल्वी स्टेशन कार सेवक पुरम अब यह वाला इतना पन चुक है अब इस पे जो है ग्रील्स का काम और रेलिंग का काम जल्दी स्टार्ट हो जाएगा यह पूरा यह बीच बीच में यह गैप है इसी में जो है लोहे का पाइप डालके जो है यह पूरा ऐसे खड़ा हो जाएगा तो काफी सही रहेगा सही के साथ साथ सेफटी भी हो जाएगा कि अब इधर तयार हो रहा है पूरा यह पानी से इसको तरी किया जा रहा है ताकि मजबूती जो है अच्छे से बरकरार है अब राम की पैड़ी में जो जलस्तर आता है उदर से होते ही नीचे से फिर आगे के साइड वो सामने चौदरी चरण सिंग हाथ है तो जलस्तर जो है उदर से काफी जादा हो चुका है तो इस वज़ा से जो है अभी पानी वगेरा जो है पांप उदर नहीं चलता है कि देखिए इधर पूरे आप देख सकते हैं निर्मार का पुराना वाला पूरा डिवाइडर तोड के अभी नया पूरा बनाया जा रहा है देखिए उस साइड के और देख सकते हैं जो सौचाले वगेरा बनाओ उस पर कितनी अच्छे से डिजाइन है बहुत दीजवर्दस डिजाइन बनी हुई है आज यह उदर से चलते हैं आपको उदर का वर्क दिखाते हैं सामले राम पठा संगराले आपको तोड़ा से यहां से दिखा देते हैं दिखी इदा से जलस्तर आता है काफी ज़्यादा जो है मतलब पानी का हो जाता है इस होजा से वहां पर पंप मतलब नहीं चलता है देखें इदर जलस्तर कितना साधा हो चुगा है देखें पूरा यह कितना साधा जलस्तर है अब उदर में शरीव नदी का पानी इदर के साइट फ्लो करता है इसी वज़ासे वह पंप जो है बंद रहता है यह पूरा इदर का एरिया भी आप देख सकते हैं का प्सूरत यह बना हुए है अब इधर के साइड जो है यह वाला मार्ग इधर के साइड जो बन रहा है साइड में उदर के साइड होते हुए पूरा ऐसे जाएगा आगे जाते हुए काफी जादा यह से कंजेस्टेड है तो यह मलब ऐसे आगे जाने का इधरी वाले रोड पर जो है यह पूरा सिफ्ट हो जाएगा होते फिर आगे अगर आपने देखा कौन सी चौकी वह राज नया घाट पिलिस चौकी के पास से होते तब आगे जाएगा यह अगे सीधे जाके फिर राइट सा नदी में तो बस आगे जाके राइट साइड हो जाएगे ना कि आगे है कि गाजास्थान के लोग यहापी ज्यादा जुर्ण है कि आते हैं कि देखें यहां पर सामने कि यह पूरा दिख रहा ना अपको कि यह पूरा हो रहा है कि यह सब यह सब इदर से उते हैं कि सुधा है कि यह जो है पूरा फोर्ड पॉयंट यह पूरा हड जाएगा अब लोग किंतित भी होंगे कि अब कहां पे कैसे क्या किसे होगी यह देगे पूरा जाल इसको डाला जा रहा है बनाया जा रहा है काफी लंबा यह फूर्ट पॉइंट है सुरू में बना था तो लोगों में काफी उस्सा था बटब देखे कहां पर यह सिफ्ट होता है कि यह देखे जीवी से कैसे यह पूरा जो इसको यह पहले मिट्टी हटा के फिर इसको किया जा रहा है अब देखे यहां पर यह पूरा कम्प्लीट जो है बनेगा उदर भी देख सकते हैं डिजाइन कितनी अच्छी बनी है सुलफ सोचाले पर और अश्नान घर भी है बहुत जवरदस्त मार्ग अब देखिए इधा साइड वाले पर रेलिंग बनती है कि नहीं क्योंकि हर चीज जो है काम करने वालों को नहीं पता होता है देखिए यहां पर भी देख सकते हैं इस पॉइंट पर फूड कोड वहां पर था उसके बाद की स्थिति देख सकते हैं आप क्या चीज़े कैसे हैं अब इदर यह हनमान कुफा चौई रहा है होते फिर आगे ऐसे जाए जाएगा पूरा वहां तक धर्म-चौक तक दरब्चॉक से फिर एखिल लाता हुद्ध को इतना हिस्सा छोड़ के तब इदर बन दहाई आधि लगबग छेपिट छोड़ के फिर इदर इसराट होगे चलना ने यूपी तिर्पन बताएं कमेंड करने करके उपीन अ कहा का कोड़ अव्य अब यह डिस्प्ले सो लगा हुए हट्रे का जल्दी एधर के साइड कि सामने दिए कितना जादा खुब सुरत लग रहा है अब यहीं से यह मार्ग जो है कटा हुआ है चौदा कोशी और पच कोशी भी कवा मार्ग दीके फूट पाथ का देख वाई यूस तो मिल ला है इधरे भी मतलब जैसे सदालू है यह लोग अच्छे से जा रहे हैं यह नहीं अब भी नहीं बना रहता तो इसी में रोट से आना जाना रहता अब उदर से वह मार्ग होते हुए आगे के साइड गया हुआ है तो कि आपको दिखाते हैं हन्मान गुफा पंच कोशी भी गवा मार्ग इस पर देखें अभी डिजाइन कोई नहीं बनी यह यहां पर संदे और वंगलवार के दी त्यूजडे को यह जामने राम गाठाल ट्रेलवे स्टेशन राम गाठाल ट्रेल्वे स्टेशन बहुत ही जबर्दस्त बहुत ही सुंदर एक नंबर का बना हुए है कि अगे रोक ठाम के लिए लगाया गया था ये पत्थर इस टाइक के तो भी लोग जो है गाड़ियां आपको चलाते पर मिल जाएंगे इतने मानवाव लोग पड़े हुए है कि इधर के थोड़ा सा वर्क आपको दिखाते हैं इस पॉइंट का यह देखिए इधर का वर्क हो रहा है कि इस तरीके से यहां पर देख सकते हैं यह अब इधर से होते हुए यह मिट्टी वगेरा थोड़ा सा देखि हैं कि क्या करते हैं जैसे एक पॉइंट और है पुल के नीचे और उसको हटाएंगे तो थोड़ा सा कनेक्टिविटी जो है असान हो जाएगी जैसे एक इधर वाला कर दी हैं अब इसके बाद एक यह थोड़ा से यहां पर नज़र आ रहा है वैसा ही बिल्कुल उस साइड क और भी है अटा कि मिट्टी गजी हुई है तो उसका कोई और उपाय करते हैं ताकि उदर से भी जैसे रेल्वी स्टीजन का प्लेटफॉर्म है तो इधर भी डिश्टर्बिन ना हो और इधर से जो है महला दस्ता बन जाए अब उदर के साइड जो है वार कि स्टार्ट नहीं हुआ जो है इधरी के साइड वार कि स्टार्ट हुआ है और बीच में जो है डिवाइडर के सेफटी के लिए उनके सेफटी के लिए वह डिवाइडर बनाया जा रहा है अब अच्छे से बन जाएगा देखे उसी वाले पॉइंट को कह रहे हैं उदर साइड वाले को वो पूरा मलबा पत्थर वगरा हटा दिये जाएगा तो रस्ता अच्छे से हो जाएगा अब देखिए कब तक हटाते हैं इसको यहां पर भी लोगों ने अपनी गाड़ियां देखे फार की होई गया हुआ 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 है बताइए पहले जब इतना टेक्नोलोजी वरलब नहीं हुआ करता था तो गुजिस टाइप का जैसे पुल बना हुआ है नहीं तो अगर इसको आज इस टाइम में बनना होता तो तो वाला वाला की टेक्निक से बनता कि देखे यहां पर पत्थल लगाया गया है रोग ठाम के लिए कि गाड़ी वगरा न लेके जाने था है कि देखे वहां पर कैसे बड़ी वाली जो है जैसी भी बहुत कर रही अपना अब इदर के साइड यह पूरा जो है पेड़ वगरा सब लगे हुए इदर से बगल से ऐसे जैसा कि अभी हमने आपको दिखाया कि नीचे से वह पत्थर वगरा हटाये जाएंगे और तब कनेक् सकते हैं सीट्स वोगेरा लाके अभी से रख दी गई है देखी यहां पर अगर इतनी है एडवांस मसीनरी ना रहे तो काम बताइए कैसे हो बाएगा इतना पाज देखे इधर भी इतना चोड़ा किया गया है मिट्टी डालके अब इस साइड में देखी यह डक्ट बनाने का काम स्टार्ट हुआ है क्या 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 वर्क हो रहा है यार देखी यहां पर इधर के साइड भी वाल के डिजाइन है वादला पहले से प्लांट था कि इधर के साइड बनेगा पूरा जाल बादा जा रहा है अब पिछली अपडेट में यह सब बिलकुल नहीं था कुछ भी आप इससे सोच सकते हैं कि कि अधर फास्ट वर्क हो रहा है कि अधर के साथ साथ इधर भी अलबती है चलते हैं आगे और दिखते हैं अब तेकिए पेड़ वगेरा बचाया गया है जीए जैसे वो पेड़ वहाँ पर आयाओ है तो अलका सा इसको करव कर दिया गया गया है घूमा दिया गया है फिर मुझे लग रहा है इधर के fine का जो जब जा यह पीड़ बाहां पर बूच में पेड़ है यह सब जो है अटाया दिये जाएंगे, काट्स दिये जाएंगे, दिखें जैसे यहां पर यह पेड़ है, इसको थोड़ा सा घुमा के फिर उदर कर दिया गया है, एक सुलब टॉइलेट यहां पर है, घलब स्टार्टिंग में ही, धरम पद मारक के, देखें यहां से स्टार्ट किया गया है, यह डक्ट, छोटा सा ही है, बनाना, अब आगे यहां पर पेड़ है, अब आगे देखें वहां तक बनता है, यहां अब देखें, यहां तक गिट्टी वगएरा डाली गई है, बीच में यह सारी चीज़े हैं, तो इस होजा से जो है, थोड़ा सा रुका हुए इस पॉइंट का खाम, यहां पर देखें, बिल्कुल जो है, धरम पत्मार के स्टार्टिंग में, इधर पूरा यह पार्किंग वगएरा बसों के हैं, जो बाहर बाहर से आते हैं, यहां पर पार कर देते हैं, यह धरम चौक है, अध्या बाइपास, तो देखा दस्तों, आपने आज के धरम पत्के निर्मार कार के बारे में, और उधर जो चीज़े लेटिस्ट वर्ख हो रही थी, हमने आपको दिखाया सारी चीज़े, क्या चीज़े, कैसे हैं अभी मौक है, तो आज की वीडियो में दस्तों यहीं पर रखते हैं, फिर मिल